हेलो, नमस्कार, वन्नकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही channel Magnet Brains IIT JEE and NEET में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और आज मैं आपका स्वागत कर रहा हूं ऐसे प्लेटफॉर्म पर जो कंप्लीटली फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा है। और फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। आप चाहें तो हमारा कंपेरिजन किसी भी प्लेटफॉर्म से कर सकते हैं, हमारी रिपोर्ट आपको सबसे चंगी, सबसे अच्छी ही मिलेगी। बिना किसी देरी के मैं आपको बता देना चाहूंगा कि आज का जो टॉपिक है हमारे लेक्चर का वो होने वाला है equilibrium and its types. Obvious सी बात है कि equilibrium की जब हम बात करेंगे तो उसके टाइप्स में आपको एक न्यूट्रल equilibrium, एक स्टेबल equilibrium, एक अनस्टेबल equilibrium मिलेगा, ठीक है ना, जिसके बारे में आप जानते होंगे, लेकिन इसको आप थोड़ा अलग तरीके से समझने की आज कोशिश करेंगे, ठीक है। तो आज का जो लेक्चर होने वाला है वो इसी टॉपिक पर होने वाला है। इसके अगले वाले लेक्चर में हम मैकेनिकल एनर्जी में पहुंच जाएंगे, जहां पर हम कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी को पढ़ेंगे और बहुत सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। हमेशा की तरह जो बात मैं आपसे बोलता हूं फिर बोलूंगा कि आप अपनी पानी की बोतल, दिमाग, पेन, पेपर सब लेकर बैठे, नोट्स वोट्स सब लेकर बैठे, और जहां जहां लेक्चर में क्वेश्चंस आते हैं या मैं आपसे कुछ क्वेश्चन का आंसर पूछता हूं तो आप प्लीज़ कमेंट में आकर मुझसे बात कीजिए और बताइए कि सर इसका आंसर मुझे ये लगता है, मुझे लगता है कि आपने अच्छा पढ़ाया, मुझे लगता है कि मुझे समझ में नहीं आया है, सर एक बार फिर से बता दीजिए। ये सारी बातें आप कर सकते हो, है ना। फिर से बता दीजिए वाली बात तो आप क्या है, आपके हाथ ही में है। अगर आपको कोई चीज़ फिर से समझनी है तो आप क्या करो, अपना माउस उठाओ, कर्सर पकड़ो, अपना वो क्या बोलते हैं उसके नीचे जो लाल पट्टी होती है यूट्यूब में, उसमें पॉइंट को पकड़ो, पीछे कर दो, तो मैं करके पीछे चला जाऊंगा। नहीं, आपकी उंगली में तो नाच रहा हूं मैं, आपने पीछे किया मैं पीछे चला जाऊंगा, फिर से समझा दूंगा आपको। यही बात तो अच्छी होती है यार, आप जितनी बार चाहो उतनी बार मुझसे समझ सकते हो ऑनलाइन में, ये बहुत अच्छी बात है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं लेक्चर को। हमारा मॉड्यूल है जहां पर हम आपको टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन वीडियोस देते हैं, वीडियोस के साथ आपको डीपीपीज भी मिलती है, डीपीपी का वीडियो सोल्यूशन भी आपको दिया जाता है। उसके बाद चैप्टर वाइज एमसीक्यूज आपको कराए जाते हैं, पीवाईक्यूज आपको कराए जाते हैं, डाउट सॉल्विंग सेशन आपके लिए हो रहा है, जिसमें हमने आपको ना लेक्चर के नीचे डिस्क्रिप्शन में Ask Your Doubt की एक लिंक दे रखी है। पहले ये होता था कि Ask Your Doubt में हमारे पास आपके डाउट्स आते थे, हम उसे एक हफ्ते तक कलेक्ट करते थे और हफ्ते के एंड में एक डाउट सॉल्विंग सेशन आपके लिए हो जाता था। बट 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 अब उसमें एक हम नया एडवांसमेंट लेकर आ गए हैं। हमने ये कोशिश करी है कि जैसे ही आपका डाउट आ जाए, हमारे जो, हमारी जो टीम है वो लगातार आपके डाउट पे काम करे और 24 घंटे में आपके डाउट का सॉल्व, आपके डाउट को सॉल्व करके आप तक वापस पहुंचा दे, ठीक है ना। तो हम ये मेहनत आपके लिए कर रहे हैं। I hope आपको ये अच्छा लग रहा होगा। अगर आपको अच्छा लग रहा है तो हमें जरूर बताएं कि हाँ सर, ये चीज़ जो आप कर रहे हैं ये हमारे लिए बिल्कुल कारगर साबित हो रही है, ठीक। हम टेस्ट सीरीज भी आपके लिए प्लान कर रहे हैं, एक ऐसा प्लेटफॉर्म भी हम देख रहे हैं भाई जहां पर आप टेस्ट देने के लिए आएंगे और ये देख पाएंगे कि आपकी पोजीशन क्या चल रही है, अभी पढ़ाई की क्या कंडीशन है, सही डायरेक्शन में चल रही है या नहीं चल रही है, ठीक है ना। तो चलो भाई लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं जरा स्टेबिलिटी की। स्टेबिलिटी मतलब स्टेबिलिटी थोड़ा हाईएस्ट टर्म, मतलब क्या बोलते हैं, अच्छा शब्द हो गया। वैसे हम जो फिजिक्स में पढ़ते हैं उसको हम बोलते हैं equilibrium. क्या बोलते हैं? Equilibrium. अभी तक जो हमने पढ़ा जरा सा उसको आपने रिवाइज कर लो, फिर हम जरा equilibrium की बात करते हैं। हमने ये पढ़ा वर्क एनर्जी थ्योरम में, क्या पढ़ा? वर्क एनर्जी थ्योरम में।
work एनर्जी थ्योरम में हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा work done by all forces, work done by all forces nothing but change in kinetic energy. पढ़ा कि नहीं पढ़ा? हाँ सर बिल्कुल पढ़ा। ठीक, फिर हमने क्या पढ़ा? हमने पढ़ा है work done by conservative force is nothing but change in negative of change in potential energy. ये भी पढ़ा कि नहीं पढ़ा? अरे हाँ कि ना? अरे हाँ सर, ये हमने पढ़ा जब हम पोटेंशियल एनर्जी में पहुंच गए थे, है ना, जब हम पोटेंशियल एनर्जी में पहुंच गए थे। हमने जाना कि पोटेंशियल एनर्जी चीज जो है वो किसी पॉइंट के लिए डिफाइन नहीं की गई है, हमेशा हम डिफरेंस देखते हैं पोटेंशियल एनर्जी का, चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी देखते हैं, और उस चेंज में हम कुछ जुगाड़ ऐसा लगाते हैं कि इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी हम किसी बेस पर लेते हैं, किसी रेफरेंस पॉइंट पर लेते हैं और उसको जीरो मान लेते हैं, तो हमें किसी पॉइंट पर पोटेंशियल एनर्जी मिल जाती है, लेकिन at a point potential energy defined नहीं है। अच्छा, work done by the conservative forces के लिए ही आप पोटेंशियल एनर्जी के चेंज की बात करते हो, नहीं तो नहीं करते हो। क्लियर? हाँ सर एकदम क्लियर। पक्का? हाँ सर एकदम पक्का। अच्छा, फिर हमने एक चीज और पढ़ी थी कि अगर change in kinetic energy zero है, है ना, अगर आप work परफॉर्म कर रहे हो और change in kinetic energy zero है, आप किसी ऑब्जेक्ट को धीरे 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 मूव करा रहे हो, तो हम ये भी बोल सकते हैं कि work done by the external force is nothing but change in potential energy. समझ रहे हो कि नहीं? सॉरी, ये प्लस हो जाएगा। Work done by the external force is nothing but change in potential energy. ये सब हमने पढ़ चुका है, पढ़ लिया है, अच्छे से समझ लिया है। और आज हमें बात करनी है किसके बारे में? Equilibrium के बारे में। तो देखो equilibrium क्या होता था, थोड़ा सा अगर आप याद करो तो आपको समझ में आ जाएगा कि जब भी सिस्टम पर नेट फोर्स हम बोल देते थे कि जीरो है, जब भी हम बोलते थे सिस्टम पर नेट फोर्स जीरो है, तो हम बोल देते थे कि ये एक equilibrium है। क्या है ये? Equilibrium है। और ये कैसा equilibrium है? इसको हम बोलते थे translation equilibrium, translational equilibrium, translational equilibrium. ठीक। और वही बात अगर मैं थोड़ी सी घुमाकर बोल दूं कि यार किसी भी सिस्टम पर अगर नेट टॉर्क जीरो है, क्या नेट टॉर्क जीरो है, तो फिर यहां पर भी आपको equilibrium मिलेगा। बट ये कौन सा equilibrium होगा? ये होगा रोटेशनल equilibrium. कौन सा equilibrium? Rotational equilibrium. जब आपका एफ नेट जीरो है तो कोई भी ट्रांसलेशन नहीं हो रहा, बॉडी आपकी बनी हुई है रेस्ट पर, या फिर हो सकता है कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही हो, है ना। और अगर आपका नेट टॉर्क जीरो हो रहा है तो हम बोलेंगे कि भैया यहाँ रोटेशनल equilibrium है, घूमेगी नहीं आपकी बॉडी, ठीक। और अगर सिस्टम पर एफ नेट भी जीरो है, टाउ नेट, टाउ नेट भी जीरो है, तो कंप्लीट equilibrium हमने क्या कर लिया है, अचीव कर लिया है। क्या अचीव कर लिया है? कंप्लीट equilibrium अचीव कर लिया है। ओके, हमने ये बात भी देखी थी, ध्यान से सुनना, हमने ये बात भी देखी थी कि जो चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी होती है वो होती है negative of work done by the conservative force. अगर मैं small change in potential energy देखूं तो वो small work done by the conservative force हो जाएगा, हाँ कि ना, जिसको आप क्या बोल सकते हो, जिसको आप बोल सकते हो, जिसको आप क्या बोल सकते हो, minus of F D R बोल सकते हो कि नहीं बोल सकते? हाँ सर बिल्कुल बोल सकते हैं, पक्का? जी सर पक्का, हंड्रेड परसेंट, जी सर हंड्रेड परसेंट। तो हमने इस तरीके से बोल दिया कि अगर आपको चाहिए है total, total change in potential energy, अगर आपको चाहिए है टोटल, अरे क्या हो गया भैया, हैंग हो गया था क्या? अगर आपको चाहिए है total change in potential energy तो वो कैसे आ जाएगी भाई, F vector dot D R vector से। याद आया कुछ कि नहीं याद आया? हाँ सर बिल्कुल याद आया, है ना। तो हमने ये भी पढ़ा था कि यार ये जो फोर्स है ये कौन सा फोर्स है भाई, कंजर्वेटिव फोर्स है। कौन सा फोर्स है ये? कंजर्वेटिव फोर्स है। क्लियर? ओके। तो हम ये भी बोल सकते हैं इस फॉर्मूले से कि जो एफ सी, एफ सी है वो और कुछ नहीं है, वो minus D U by D R है। बोल सकते हैं या नहीं बोल सकते? हाँ सर बिल्कुल बोल सकते हैं। बस अगर आप ये बोल सकते हो तो यहीं से हम अपने लेक्चर को स्टार्ट करने वाले हैं। F C is equals to minus D U by D R, minus D U by D R, जिसमें यू क्या है आपकी पोटेंशियल एनर्जी है, डी यू क्या है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी है, है ना। और आर क्या है भाई, आर क्या है, आर डिस्टेंस है, आर क्या है, डिस्टेंस है, पक्का? हाँ सर। ओके, आगे क्या करें, आगे क्या करें, हमको यहां पर बात करनी है equilibrium की यार। तो यार सिंपल सी बात है कि जब हम equilibrium की बात करेंगे तो equilibrium के टाइप्स ही हमको देखने पड़ेंगे, नहीं? ये एक अगर मैं आपसे क्या बोलते हैं लेमैन्स टर्म में बात करूं, मोटे मोटे तौर पर बात करूं, तो आप जानते हैं कि यहां पर equilibrium कितने टाइप हो, के होंगे, स्टेबल equilibrium, अनस्टेबल equilibrium और तीसरा कौन सा, न्यूट्रल equilibrium. समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ सर समझ रहे हैं, ठीक। यहां से हम आगे बढ़ते हैं और इस पॉइंट को उठाते हैं, किसको, इस पॉइंट को, F C is equal to minus D U by D R. चलिए, ओहो आ जाओ। तो जैसे ही हमने देखा कि भाई F C is equals to minus D U by D R है, अभी अंग्रेजी छोड़ो, इधर देखो जो मैं बता रहा हूं, है ना। इससे हमको ये समझ में आया कि conservative force is nothing but negative of slope of, slope of U R curve. क्या? Slope of U R curve अगर आप निकाल लो और उसमें आप किसी पॉइंट पर स्लोप निकाल लो और उसका नेगेटिव लगा दो तो आपको वहां पर क्या मिल जाएगा, कंजर्वेटिव फोर्स मिल जाएगा, ठीक है ना। यह लिखा हुआ है with the graph of a potential energy versus x, यहां पर एक्स लिया हुआ है, कोई बात नहीं, हम आर ले लेंगे। We can tell many important facts of the motion of the particles moving under the influence of conservative forces, moving under the influence of conservative forces by analyzing UX graph और UR graph. अब ये कैसे एनालाइज करना है, क्या करना है, मैं आपको सब बताऊंगा, टेंशन बिल्कुल मत लो। अभी आप बस इस रिलेशन को पकड़ लो, इस रिलेशन को पकड़ लो बस, और कुछ मत करो। F C is equals to minus D U by D R. Okay, अगर हम बात करें equilibrium की, तो equilibrium हमको तीन टाइप के देखने को मिलेंगे। एक मिलेगा आपको स्टेबल equilibrium, है ना, एक आपको देखने को मिलेगा अनस्टेबल equilibrium, और एक आपको देखने को मिलेगा न्यूट्रल equilibrium. क्या देखने को मिलेगा? Neutral equilibrium. पहचानेंगे कैसे? क्योंकि यहां पर हम equilibrium की बात कर रहे हैं on the basis of potential energy. अरे हाँ कि ना, यहां पर हम जो स्टेबिलिटी की बात करेंगे, जो equilibrium की बात करेंगे, वहां हमेशा आपको पोटेंशियल एनर्जी क्या दिखेगी? इन्वॉल्व दिखेगी। तो अगर आपको स्टेबल equilibrium पहचानना है, स्टेबल equilibrium पहचानना है तो आपको ये देखना होगा वहां पर पोटेंशियल एनर्जी क्या होनी चाहिए, मिनिमम होनी चाहिए। क्या हो गया भाई, हैंग क्यों हो गया है? हाँ, पोटेंशियल एनर्जी क्या होनी चाहिए स्टेबल equilibrium पे? मिनिमम होनी चाहिए। अगर आप अनस्टेबल equilibrium की बात करोगे तो जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या होनी चाहिए? मैक्सिमम होनी चाहिए। और अगर आप बात करोगे किसकी, न्यूट्रल की, न्यूट्रल equilibrium की, तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होनी चाहिए? कांस्टेंट होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? कांस्टेंट होनी चाहिए। इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखो, अगर मैं आपको क्या बोलते हैं, अगर मैं आपको बहुत सारे पैसे एकदम से दे दूं, बहुत सारे पैसे एकदम से दे दूं, या मैं बोलूं बहुत सारे पैसे के साथ आपको बहुत सारी छूट दे दूं मैं एकदम से, आप एकदम खुले सांड नहीं हो जाओगे? नहीं, आप खर्च भी करोगे, एकदम बेतहाशा खर्च करोगे, कोई हिसाब नहीं रखोगे और इतना ज्यादा क्या बोलते हैं अय्याशी में लग जाओगे कि अपना जीवन बर्बाद कर लोगे, है ना। अगर आपको मैं बहुत सारा पैसा और बहुत सारी फ्रीडम एकदम से दे दूं तो, है ना। तो जब भी किसी सिस्टम के पास बहुत सारी एनर्जी आती है, बहुत सारी एनर्जी आती है, है ना, तो वो चला जाता है अनस्टेबल स्टेट में, क्योंकि उसके पास बहुत पैसा है, बहुत फ्रीडम है, जो चाहे वो कर सकता है, तो वो अनस्टेबल हो जाता है, है ना, अय्याशी करने लग जाता है, एकदम बिगड़ जाता है वो सिस्टम, ठीक। और अगर किसी सिस्टम को मैं बोलूं कि भैया उतना ही पैसा मिलेगा, उतनी ही फ्रीडम मिलेगी जितनी की अभी आपको जरूरत है, उतना ही पैसा मिलेगा, उतनी ही फ्रीडम मिलेगी जितना आपको जरूरत है, तो फिर आप क्या है, संभल संभल के खर्चा करोगे। अगर आप संभल संभल के खर्चा करोगे तो आप स्टेबिलिटी बनाकर रखोगे। क्या बनाकर रखोगे? स्टेबिलिटी बनाकर रखोगे। आई बात समझ में? तो आप देखिए कि जब आप स्टेबल equilibrium, equilibrium की बात करते हो तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है? मिनिमम होती है, है ना। आपको जितना जरूरी है उतना ही खर्चा मिलेगा, जितनी जरूरी है उतना ही फ्रीडम मिलेगी। भैया आप रात को बारह बारह बजे तक नहीं घूम सकते, आपको आठ बजे घर आना पड़ेगा तो आना पड़ेगा, समझ रहे हो कि नहीं? तो जब ऐसा होगा तो आप पढ़ भी अच्छे से पाओगे, आप घूम भी अच्छे से पाओगे, आप सारी चीजें अच्छे से कर पाओगे, तो आपके पास एक स्टेबल equilibrium रहेगा। समझ रहे हो कि नहीं? ओके। अगर हम बात करें न्यूट्रल equilibrium की, तो न्यूट्रल equilibrium क्या है भाई? जो बच्चे बचपन से डिसिप्लिन्ड है, है ना, उनके लिए कोई मतलब नहीं है। उनको आप ज्यादा पैसा दे दो, कम पैसा दे दो, उनको कोई लेना देना नहीं। उनको आप ज्यादा फ्रीडम दे दो, कम फ्रीडम दे दो, उनको कोई लेना देना नहीं। एकदम साधु जीवन जीते हैं जो बच्चे, डिसिप्लिन्ड लाइफ जीते हैं, ये वो वाले बच्चे हैं, है ना। ये किस equilibrium में रहते हैं? हमेशा न्यूट्रल equilibrium में रहते हैं। इनके पास जो पोटेंशियल एनर्जी है वो हमेशा कांस्टेंट रहती है। समझ रहे हो कि नहीं? इनके पास जो एनर्जी रहती है वो हमेशा कांस्टेंट ही रहती है।
क्लियर बात है? सबसे पहले तो हमको ये रिलेशन याद होना चाहिए, F C is equal to minus D U by D R, यानी कि negative of slope of U versus R curve या you versus x curve. ये जो हमारा u versus x curve है under the influence of conservative force, भाई इससे हम ना बहुत सारी चीजें जान सकते हैं कि मोशन किस तरीके का है, equilibrium किस तरीके का है। मैं सब आपको समझाऊंगा, टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। पक्का? आगे बढ़े? हाँ सर, आगे बढ़ते हैं। तो आप समझ गए कि यहां पर जो equilibrium की हम बात कर रहे हैं वहां पर नेट फोर्स क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। अच्छा, ये नेट फोर्स कौन सा फोर्स है? कंजर्वेटिव फोर्स है। अगर हम यहाँ equilibrium की बात करें, देखो तीनों equilibrium की हम बात कर रहे हैं, तीनों equilibrium की बात कर रहे हैं, स्टेबल, अनस्टेबल और स्टेबल, है ना, अनस्टेबल, अनस्टेबल और न्यूट्रल। इन तीनों में खास बात क्या है कि ये तीनों ही क्या है, equilibrium है। ये तीनों ही क्या है, equilibrium की कंडीशन है। अरे भाई ये तीनों ही क्या है, ये equilibrium की कंडीशन है। नहीं लगता तुमको ऐसा? सर हमें तो लगता है, तो बस लगता है तो फिर मानो ना कि ये बात सही बोल रहा हूं मैं। स्टेबल भी क्या है, एक equilibrium कंडीशन है, अनस्टेबल भी क्या है, equilibrium कंडीशन है, न्यूट्रल भी क्या है, एक equilibrium कंडीशन है। और आपको पता है कि यहां जो equilibrium की बात हम कर रहे हैं वो कंजर्वेटिव फोर्सेस से रिलेटेड है, मतलब एफसी यहां पर क्या है, जीरो है। सारी equilibrium कंडीशन में एफसी क्या होगा, जीरो होगा। तो क्या इसका मतलब ये हो गया, क्या इसका मतलब ये हो गया कि du by D R भी क्या होगा, जीरो होगा। हाँ कि ना? हाँ सर बिल्कुल सही। du by D R zero होगा, मतलब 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 slope of, slope of U R या you x जो भी हो, slope of U R curve क्या होगा, slope of U R curve will be, will be zero. समझे या नहीं समझे? ये इंपॉर्टेंट बात। तो अब आपको you are curve में अगर कहीं पर भी स्लोप जीरो मिल जाए, अगर आपको you are curve में कहीं पर भी स्लोप जीरो मिल जाए, आप बोलोगे कि यहां पर क्या है भाई, equilibrium कंडीशन है। क्या कंडीशन है? Equilibrium कंडीशन है। आइए जरा देखते हैं इसके बारे में भी बात करके। ये लो भाई, ये है वाई एक्सिस और ये है आपकी एक्स एक्सिस, ठीक, ओके। मैं यहां पर एक ग्राफ बनाता हूं, है ना, ये यू है और ये आर है या एक्स है, है ना, जो भी है। चलिए, तो ये कुछ ऐसा है, या मैं बोलूं कुछ ऐसा है, कुछ इस तरीके का है, ठीक, ओके। यहां आपको स्लोप कहां कहां जीरो दिख रही है, पहले तो मुझे ये बताओ। सर मुझे स्लोप यहां जीरो मिल रही है, एक स्लोप मुझे यहां जीरो दिख रही है, एक स्लोप मुझे यहां जीरो दिख रही है और एक सर मुझे स्लोप यहां जीरो दिख रही है, है ना। तीनों ही कंडीशन में क्या है, स्लोप जीरो है, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं यहां पर d u by D R zero है, D U by D R zero, इसका मतलब एफ सी क्या है, जीरो है। यहाँ भी सेम वही कंडीशन है, बोल सकते हैं D U by D R क्या है, जीरो है, यानी कि एफ सी क्या है, जीरो है। यहाँ भी क्या है, D U by D R zero है, यानी कि एफ सी जीरो है। ओके, पक्की बात, हाँ सर। इनको नाम दे दूं ए बी और ये सी, ठीक, ओके सर। हाँ, तो मैं क्या काम की बात आपसे करना चाह रहा हूं कि अगर ये भी equilibrium है, ये भी equilibrium है, ये भी equilibrium है, तो अब कैसे पहचाना जाएगा कि कौन सा स्टेबल है, कौन सा अनस्टेबल है और कौन सा न्यूट्रल है? हाँ, कैसे पहचाना जाएगा कौन सा स्टेबल है, कौन सा अनस्टेबल है और कौन सा न्यूट्रल है? जैसे यहां पर भी आप एक ग्राफ देख सकते हो, you versus are graph है। मुझे बताओ कि यहां पर कहां कहां आपको स्लोप जीरो दिख रहा है, तो आप बोलोगे सर एक तो स्लोप मुझे यहां जीरो दिख रहा है, D U by D X, यहां पर एक्स लिया है इनने, है ना, you versus x की बात कर रहे हैं, तो यहाँ D U by D X क्या है, जीरो है, इसका मतलब ये है एफ सी क्या है, जीरो है। सिमिलरली यहाँ भी आप देखो D U by D X क्या है, जीरो है, इसका मतलब कंजर्वेटिव फोर्स क्या है, जीरो है, ठीक है ना। और यहाँ पर लाइन कांस्टेंट हो रही है, तो यहाँ पर भी आपको क्या दिख रहा है, D U by D X क्या दिख रहा है, स्लोप जो है वो जीरो दिख रहा है, यानी कि एफ सी क्या दिख रहा है, जीरो दिख रहा है। समझे? तो जैसी कंडीशन यहाँ है, इन तीनों ही कंडीशन में आपको क्या दिखेगा, सी पर भी, ई पर भी और एफ पर भी, सी पर भी, ई पर भी और एफ पर भी आपको क्या दिख रहा है, तीनों ही जगह आपको दिख रहा है equilibrium. क्या दिख रहा है, तीनों ही कंडीशन में आपको क्या दिख रहा है, equilibrium. समझे या नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, बहुत ही प्यारा समझे, एक नंबर समझे। ओके, <clears throat> दिक्कत यहां नहीं है कि हमको equilibrium पकड़ना था, वो तो हमने पकड़ लिया। बात यह है कि अब कौन सा स्टेबल होगा, कौन सा अनस्टेबल होगा और कौन सा न्यूट्रल होगा, जरा इसके बारे में हमको जानना पड़ेगा। तो इसका जो मैंने पहले आपको क्या बोलते हैं, एक राजा मंत्री चोर सिपाही आपने खेला है कभी घर में? है राजा मंत्री चोर सिपाही खेला? राजा मंत्री चोर सिपाही में जैसे मेरे दोस्त के पास राजा आ गया है या कोई चोर है, तो हम क्या आंख मार देते थे, क्या पहले से हिंट कर देते थे कि ये होने वाला है, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? या कभी हाइड एंड सीक खेला है, हाइड एंड सीक खेल रहे हैं, है ना, छुपन छुपाई यार, तुम लोग बोलो हाइड एंड सीक क्या होता है, सर हमने तो खेला नहीं, धप्पी धप्पी वाला गेम, दाम देने वाला गेम, है ना, छुपन छुपाई खेल रहे हैं। अब छुपन छुपाई में आप तो पकड़ा गए, आप तो पकड़ा गए, अब आप चाहते हो यार कि जो दूसरा दोस्त आपका छुपा हुआ है उसका भी आप बता दो पता कि वो कहाँ छुपा हुआ है, तो आप आंखों से उसको इशारा कर देते हो जो दाम दे रहा है कि उसके पीछे छुपा है, वो पिंकी ना, पिंकी के पीछे छुपा है, है ना, तो जाकर उसको पकड़ लेता था। तो वैसे ही मैंने आपको शुरू में ही हिंट दे दी कि अगर equilibrium स्टेबल है तो आपको पोटेंशियल एनर्जी के पास जाकर पता चल जाएगा।
अगर अनस्टेबल है तो भी आपको पोटेंशियल एनर्जी के पास जाकर पता चल जाएगा, और अगर न्यूट्रल है तो भी आपको पोटेंशियल एनर्जी के पास जाकर पता चल जाएगा कि ये किस टाइप का equilibrium है। अच्छा, equilibrium है कि नहीं ये कैसे पता चलेगा? आपको u वर्सेस x या u वर्सेस r कर्व को देखना है, जहां भी स्लोप होगी वहां वहां equilibrium होगा। ये बात क्लियर हो गई। अब कौन सा equilibrium ये अगर आपको देखना था तो ये आप, आपको इस हिंट के पास जाना पड़ेगा। चलिए आइए, मैंने ये तीन ग्राफ आप, ये तीन पॉइंट आपको दिखाए और तीन पॉइंट मैंने आपको यहां पर दिखाए, ठीक। तीनों ही पॉइंट पर यहां equilibrium था। अब मेरा सवाल आपसे बदल गया कि यहां equilibrium है, यहां equilibrium है, यहां equilibrium है और यहां equilibrium है, है ना? क्या है यहां पर? Equilibrium है, लेकिन कैसा equilibrium? तो मैं यहां पर गया, मैंने कहा यार देखो यार यहां पर जो पोटेंशियल एनर्जी है ये तो मैक्सिमम है, नहीं नहीं, potential energy at A is maximum, potential energy at A is maximum potential energy, ठीक। Potential energy at B is the minimum potential energy. और आप सी पॉइंट से आप देखो पोटेंशियल एनर्जी कैसी हो गई है, कांस्टेंट हो गई है। तो हम बोलेंगे कि सी पॉइंट पर जो पोटेंशियल एनर्जी है वो क्या है भाई, कांस्टेंट है। वो क्या है, कांस्टेंट है, है ना। लेकिन एक बात याद रहे, ये तीनों ही पॉइंट किस पे हैं, equilibrium पे है। अब जैसे ही हमने यहां पर पोटेंशियल एनर्जी को देख लिया तो हमारा दिमाग और ज्यादा क्लियर हो गया और मैं बोलने लग गया कि भैया यहां पर पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है, तो जहां पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होती है वहां कौन सा equilibrium होता है, अनस्टेबल equilibrium होता है। कौन सा equilibrium होता है, अनस्टेबल equilibrium होता है। जहां पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम होती है वहां पर स्टेबल equilibrium होता है। क्या होता है, स्टेबल equilibrium होता है। और जहां पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट हो जाती है वहां न्यूट्रल equilibrium हो जाता है। क्या हो जाता है, न्यूट्रल equilibrium हो जाता है। ठीक, क्लियर बात? हाँ सर क्लियर बात। तो अब आप मुझे बताओ यहां पर कहां आपको अनस्टेबल equilibrium दिख रहा है, कहां स्टेबल दिख रहा है और कहां न्यूट्रल दिख रहा है, बताओ फटाफट बताओ। Come on come on come on, फटाफट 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 बताओ। नहीं, अरे यार ऐसा मत किया करो। साफ साफ आप देख सकते हो यहाँ पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, इधर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, तो आप बोलोगे कि भैया ये कैसा equilibrium है, स्टेबल equilibrium है। यहां पर आप देखोगे तो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है, यहाँ पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम है, तो ये अनस्टेबल equilibrium है। कैसा equilibrium है, अनस्टेबल। और यहाँ पर आप देखोगे तो लाइन क्या हो रही है, सीधी सीधी हो रही है, तो पोटेंशियल एनर्जी कांस्टेंट हो रही है। तो इसका मतलब ये है कि ये कैसा equilibrium है, ये न्यूट्रल equilibrium है। अब आपको मेरे ख्याल से कोई दिक्कत नहीं होगी स्टेबल, अनस्टेबल और न्यूट्रल equilibrium ग्राफ से समझने में। ठीक है, इनमें कॉमन क्या है, तीनों ही जगह स्लोप जीरो है, तीनों ही जगह d u by d r zero है, तीनों ही जगह फोर्स, कंजर्वेटिव फोर्स क्या है, जीरो है। ओके ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। थोड़ा सा ना मैक्सिमा मिनिमा का नॉलेज और ले लें, अगर आपको नहीं है तो थोड़ा सा मैक्सिमा मिनिमा का नॉलेज ले लेते हैं। मैक्सिमा मिनिमा का नॉलेज क्या बोलता है, अगर आपने मैक्सिमा एंड मिनिमा पढ़ा है, मैक्सिमा एंड मिनिमा पढ़ा है, तो उसकी ना थोड़ी सी नॉलेज की जरूरत यहां पर पड़ेगी। ठीक, आइए बात करते हैं। देखिए <clears throat> देखिएगा मैं जो समझाने की कोशिश कर रहा हूं, ये ग्राफ है, ठीक है ना, समझना आप, ये ऐसा ऐसा ऐसा, ठीक। मुझे बात बताइए <clears throat> ये क्या है? अगर ये मान लीजिए y वर्सेस x का ग्राफ है, है ना, कुछ भी ग्राफ है, y वर्सेस x का ग्राफ। यहाँ पर आप देखिए आपको y की वैल्यू मैक्सिमम मिल रही है, है ना, स्लोप क्या है, जीरो है, dy by D x क्या है, जीरो है। यहाँ dy by D x कितना है, यहाँ भी d y by D x क्या है, जीरो है, यहाँ भी dy by D x क्या है, जीरो है। दोनों जगह ही आपको स्लोप क्या दिख रही है, जीरो दिख रही है, है ना। लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वैल्यू y की वैल्यू अपनी मैक्सिमम पर है, लेकिन यहाँ y की वैल्यू अपने मिनिमम पर है। ओके, समझने की कोशिश करेंगे मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। चलिए <clears throat> तो आप कभी भी स्लोप से ये नहीं बता सकते कि कोई वैल्यू अपने मैक्सिमा पर है या मिनिमा पर है। अरे भाई, अगर स्लोप जीरो होती है, अगर स्लोप यानी कि dy by D x, अगर स्लोप यानी कि इस कर्व में dy by D x की वैल्यू जीरो है, है ना, तो यहां पर मैक्सिमा भी हो सकता है और क्या हो सकता है, मिनिमा भी हो सकता है। याद आया थोड़ा बहुत मैथ्स, मैक्सिमा भी हो सकता है और मिनिमा भी हो सकता है। अब हम ये कैसे पहचाने कि भाई यहाँ मैक्सिमा है या मिनिमा है, तो उसकी एक और कंडीशन आपको लगानी पड़ती है डबल डिफरेंशिएशन की। इसकी एक और कंडीशन आपको लगानी पड़ती है डबल डिफरेंशिएशन की, कि अगर मैक्सिमा होगा तो d square y by d x square जो होगा वो नेगेटिव आएगा, लेस देन जीरो आएगा। और अगर मिनिमा होगा तो डबल डिफरेंशिएशन यानी कि d square y by d x square जो आएगा वो क्या आएगा, ग्रेटर देन जीरो आएगा। अगर ये आ जाता है तो पक्की बात है कि ये मिनिमा की कंडीशन है, यानी कि आप यहां कहीं बैठे हुए हो, है ना। और अगर ये आ जाता है तो आप समझ लीजिए, सॉरी ये मैक्सिमा की कंडीशन है ना, ओके उल्टा बोल दिया मैंने, क्या बोला मैंने कि अगर ये आ जाता है तो आप समझ लीजिए कि ये मैक्सिमा की कंडीशन है, तो आप यहां बैठे हुए हो, है ना, आप अपने कर्व में यहां हो। और अगर ये कंडीशन आ जाती है तो आप समझ जाओ कि भैया आप मिनिमा पर बैठे हो, आप अपने कर्व में कहां हो, यहां हो। ये आपने पढ़ा होगा, ये क्या किया होगा आपने पढ़ा होगा। अच्छा, इसका क्या मतलब होता है, आइए इसको समझे जरा। D by d y by d x का डी बाई डी एक्स, है ना, नहीं आई समझ में बात। ओहो, d square y by d x square को आप क्या लिख सकते हो, आप लिख सकते हो d by d x of d y by d x, समझे नहीं समझे? ऐसा, ठीक है ना। Dy by D x का d by D x, यानी कि जो dy by D x है, यानी कि क्या है ये स्लोप है, this is what, this is slope. तो आप बोल सकते हो ये जो आपने लिखा है इसका क्या मतलब है, ये समझा रहा हूं मैं आपको, ठीक है। देखना ये तो स्लोप है, dy by D x को तो आप स्लोप बोलते हो, नहीं पता क्या आपको? अरे भाई ये देखो ना लिखा है मैंने, dy by D x को आप क्या बोलते हो, स्लोप बोलते हो। तो ये जो पूरी चीज लिखी हुई है ये क्या है, ये क्या है? नहीं आई बात समझ में? नहीं सर मैथ्स, इतना मैथ्स मत पढ़ाओ सर। अरे जरूरी है, देखो d by d x of dy by d x का मतलब होता है change of slope, change of slope with respect to x, with respect to x। मतलब आप जैसे जैसे x में आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे आप x में आगे बढ़ेंगे, स्लोप में कैसा चेंज आ रहा है उसको हम बोलते हैं double differentiation, d square y by d x square. अब अगर वो नेगेटिव आ रहा है तो आप देखिए आप मैक्सिमा पर पहुंच गए होंगे, अगर वो पॉजिटिव आ रहा है तो आप मिनिमा पे पहुंच गए होंगे। ये बात आपको पता होनी चाहिए, एक बार देखिए फील करने की कोशिश करिए, मैं आपको बताता हूं। देखो हमें ये बात तो समझ में आ गई कि स्लोप जीरो होने से पता नहीं चलता कि आप मैक्सिमा पर हो कि मिनिमा पर हो। आपके सामने अगर ग्राफ है बेटा तो आप बता सकते हो कि आप मैक्सिमा पर हो, यहां पर आप बता सकते हो कि आप मिनिमा पर हो। लेकिन अगर मैं आपको कोई इक्वेशन दे दूं y is equal to three x square, दिखेगा नहीं कलर आपको, अगर मैं आपको इक्वेशन दे दूं y is equals to two x square plus three x plus five, ऐसी कोई इक्वेशन दे दूं तो आपको थोड़ी ना पता इसका ग्राफ कैसा बनेगा, आपको थोड़ी ना पता कि x की किस वैल्यू पर आपको y का मैक्सिमा मिलने वाला है, मिलने वाला है, समझ रहे हो कि नहीं? तो आपको कैसे पता चलेगा? इक्वेशन से आपको पता चलेगा कब मैक्सिमा मिनिमा है, आपको डबल डिफरेंशिएशन, डबल डिफरेंशिएशन से ही पता चलेगा, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, ग्राफ अगर आपके सामने बना हुआ है तो आप बता सकते हो भैया ये x की इस वैल्यू पे y मिनिमम मैक्सिमम है और x की इस वैल्यू पे y मिनिमम है, है ना। चलो तो अब आपको समझ में आ गया कि जरूरत क्या है, हम क्यों ऐसा कर रहे हैं, ठीक है। तो change of slope with respect to x, आप जैसे जैसे x में आगे बढ़ते जाओगे स्लोप में कैसा कैसा चेंज आ रहा है आपको ये देखना है। अच्छा यहां पर क्या है, change of slope with respect to x क्या है, नेगेटिव है, समझना कहां पर, मैक्सिमा पे। देखो मान लीजिए आप यहां मैक्सिमा पे हैं, कलर चेंज कर लूं, ठीक, this is your first position है ना, this is your second position, ठीक। मैंने यहां पर स्लोप डाला, स्लोप जीरो आया, यहां पर स्लोप डाला, स्लोप नेगेटिव आ गया, यहां स्लोप क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, dy by D x यहां क्या आ गया, नेगेटिव आ गया, समझे कि नहीं समझे? हाँ सर। और यहां dy by D x क्या है, जीरो है। तो मैं अगर फाइनल माइनस इनिशियल करता हूं, माइनस ये नेगेटिव है ना, माइनस माइनस और माइनस जीरो, अरे भाई मान लो इसकी वैल्यू आ गई माइनस जीरो पॉइंट एट, ये वैल्यू आ गई, मान लो माइनस जीरो पॉइंट एट आ गई वैल्यू इस स्लोप की, इसकी वैल्यू तो जीरो है, तो आप फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो minus zero point eight minus zero divide by x की कुछ वैल्यू होगी फाइनल माइनस इनिशियल, मान लीजिए टू माइनस वन है तो ये वन आ जाएगी, तो आपको टोटल वैल्यू क्या मिल रही है, नेगेटिव मिल रही है कि नहीं मिल रही, समझे? फाइनल माइनस इनिशियल आप कर रहे हो, ये वैल्यू नेगेटिव है, ये जीरो है, तो माइनस ही आ जाएगा आपके पास न्यूमरेटर। हाँ सर बिल्कुल सही है ना। और अगर आप ये दो वैल्यू देखो एक्स की, ये x2 है, ये x1 है, तो आप x2 minus x one करोगे तो आपका डिनोमिनेटर तो पॉजिटिव ही रहने वाला है, डिनोमिनेटर पॉजिटिव रहेगा, न्यूमरेटर नेगेटिव रहेगा। तो आप बोल सकते हो कि इस केस में d square y by d x square क्या आ रहा है, नेगेटिव आ रहा है। मतलब आप कहां पर बैठे थे, मैक्सिमा पर बैठे थे। आई बात समझ में? दूसरे तरीके से एक बार और समझाता हूं आपको, I hope आपको क्लियर हो जाएगी ये चीज। अब आप देखिए मिनिमा पर d square y by d x square क्या आ रहा है, पॉजिटिव आ रहा है, मतलब change of slope with respect to आप x, आप जैसे x में आगे बढ़ोगे तो आपको जो स्लोप में चेंज है वो पॉजिटिव मिलना चाहिए। ठीक, आइए यहां पर देखिए x3 और यहां पर देखिए x4। जब मैंने x3 पर स्लोप डाला है तो आपको स्लोप जीरो मिला है, है ना। x4 पर जब मैंने स्लोप डाला तो मुझे स्लोप पॉजिटिव मिला है। यहां पर स्लोप क्या है, dy by D x, देखो आप पॉजिटिव है, हाँ कि ना, समझ रहे हो। X अगर आप देखोगे तो x में आप आगे बढ़े हो, हाँ कि ना, हाँ सर। तो आप बोल सकते हो भैया कि यहां पर जब आप फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो ये वैल्यू पॉजिटिव माइनस ये zero, positive minus zero upon x four minus x three, ये भी पॉजिटिव रहेगा। तो यहाँ न्यूमरेटर भी पॉजिटिव आ गया, डिनोमिनेटर भी पॉजिटिव आ गया, इसलिए d square y by d x square क्या आ रहा है, ग्रेटर देन जीरो आ रहा है। किस केस में, मिनिमा के केस में। आ हा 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 हा, समझ गए कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। अब होगा क्या क्वेश्चन में, आपको ना u की इक्वेशन दे देगा। मान लो आपको u की इक्वेशन दे दी three x square plus seven x plus two. अब हमें क्या पता भैया, हमें क्या पता कि इस पर मैक्सिमा मिनिमा कहाँ आना है। हमको ये पता है कि चाहे मैक्सिमा आए चाहे मिनिमा आए, चाहे मैक्सिमा आए चाहे मिनिमा आए, स्लोप क्या होता है, जीरो हो जाता है। तो मैं क्या निकालूंगा भाई, du by D x निकाल लूंगा। जैसे ही मैंने du by D x निकाला उसको जीरो से इक्वेट कर दूंगा। क्यों? क्योंकि मुझे पता है ये तो होना ही है, चाहे मैक्सिमा हो चाहे मिनिमा हो, है ना। ये निकालने के बाद मैं क्या करूंगा, d square u by d x square करूंगा, d square u by d x square करूंगा। अगर ये वैल्यू ग्रेटर देन जीरो आ गई मतलब मिनिमा है, और अगर ये लेस देन जीरो आ गई मतलब मैक्सिमा है। देखो आप, लेस देन जीरो आ गई तो मैक्सिमा है, greater than greater than zero आ गई तो मिनिमा है। समझ गए? ये काम हमको करना है। अच्छा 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 सर, ठीक है ठीक है ठीक है, ओके क्लियर हो गया सर। हमको हमको आपने बहुत अच्छे से बता दिया कि भाई यहां पर जो क्वेश्चंस बनने हैं वो कैसे बनने हैं। आपको u का r के साथ या u का x के साथ एक रिलेशन दे देगा, बोलेगा बताओ भैया ये कौन से टाइप का, यहां पर आपको equilibrium मिलेगा, तो आपको इक्वेशन को डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। डिफरेंशिएट करके आपको क्या करना पड़ेगा, डबल डिफरेंशिएशन में जाके ये देखना पड़ेगा कि उस वैल्यू पर आपको मैक्सिमा मिल रहा है या मिनिमा मिल रहा है। अभी सब करके आपको बताऊंगा, टेंशन बिल्कुल लेने की जरूरत नहीं है। समझ में आया क्या होने वाला है? हाँ सर समझ में आ गया। चलिए तो हम जरा चलते हैं और बात करते हैं स्टेबल, अनस्टेबल और न्यूट्रल equilibrium की फटाफट एक बार। स्टेबल equilibrium में पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम, अनस्टेबल में मैक्सिमम, न्यूट्रल में कांस्टेंट। अच्छा, u वर्सेस x ग्राफ हो या u वर्सेस r ग्राफ हो, इसका जो स्लोप होता है negative of that slope, negative negative of that slope आपको क्या देता है, कंजर्वेटिव फोर्स देता है। बात समझ में आ गई? हाँ सर समझ में आ गई। चलो थोड़ी सी और बात करते हैं, थोड़ी सी और बात करते हैं, आगे बढ़े, कहाँ गया, हाँ आगे बढ़ते हैं। चलिए तो यहां पर तीन टाइप के equilibrium आपने देखे, स्टेबल, ठीक, अनस्टेबल और न्यूट्रल। फटाफट एक बार इसको समराइज करें। क्या समराइज करना है सर? स्टेबल equilibrium में, अनस्टेबल equilibrium में, न्यूट्रल equilibrium में, तीनों ही equilibrium है। Conservative force, net conservative force क्या है? जीरो है। नेट फोर्स क्या आ जाता है? Net conservative force zero, net conservative force zero, net conservative force zero. कोई दिक्कत? अरे पक्का ना? हाँ सर। इसका क्या मतलब है? इसका यह मतलब हुआ कि जब आप du by D R देखोगे या du by D x देखोगे, जो भी आपको देखना हो, du by D R देखोगे या du by D x देखोगे, तो आपको स्लोप क्या मिलने वाला है? जीरो मिलने वाला है। स्लोप क्या मिलने वाला है? जीरो मिलने वाला है। तीनों ही केस में मिलने वाला है? हाँ सर, तीनों ही केस में मिलने वाला है जीरो। अच्छा, ये जीरो है तो आप इसको क्या बोलते हो? स्लोप बोलते हो। मैं इसको लिखकर बताऊं क्या? नहीं सर, ये स्लोप है, मुझे पता है। ओके, तो अगर भाई तीनों ही जगह आपका स्लोप जीरो हो गया है तो आप कैसे पता करोगे कब मैक्सिमा है कब मिनिमा है? आप कैसे पता करोगे कि कब मैक्सिमा है कब मिनिमा है? ठीक है भाई, तो सिंपल सी बात है कि अगर यहां पर स्टेबल equilibrium है तो यहां पर जो पोटेंशियल एनर्जी है वो मिनिमम होनी चाहिए, अनस्टेबल है तो पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम होनी चाहिए, और अगर <coughs> न्यूट्रल equilibrium है तो ये क्या होनी चाहिए? कांस्टेंट होनी चाहिए। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? हाँ सर समझ में आ गया। अगर हम डबल डिफरेंशिएशन की बात करें तो d square u by D R square जो होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर क्या है? मिनिमा है। क्या है यहाँ पर? ये मिनिमा है भैया, ये मिनिमा, मिनिमा, मैक्सिमा, कांस्टेंट। अगर मिनिमा है तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, ठीक है ना। और अगर मैक्सिमा है तो डबल डिफरेंशिएशन क्या होना चाहिए भाई? D square u by D R square less than zero होना चाहिए। और अगर कांस्टेंट है तो d square u by D R square क्या होना चाहिए? जीरो होना चाहिए। समझ गए? पक्का? हाँ सर एकदम पक्का। तो ये स्टेबल, अनस्टेबल और न्यूट्रल की क्या हो गई है? equilibrium की कंडीशंस हो गई है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर ग्राफ है आपके पास तो आप सीधे you minimum, you maximum और you constant देख सकते हो, लेकिन अगर आपके पास ग्राफ नहीं है, सिर्फ एक इक्वेशन है, तो फिर आपको डबल डिफरेंशिएशन करके ही देखना पड़ेगा। क्या ये बात एकदम क्लियर है? इसको आप नोट डाउन कर लो भाई, इंपॉर्टेंट है ये। चलिए लिख लिया आपने, ओके। <coughs> अब इसी चीज को एक छोटे से डायग्राम से हम और समझ रहे हैं। वो डायग्राम जरूरी है क्या समझाना सर? एक ही चीज तो आप बार बार बता रहे हो, जरूरी है। मैं आगे ना एक डिस्कशन करूंगा आपसे, उस डिस्कशन में ना मुझे उस डायग्राम की जरूरत पड़ेगी। प्लीज प्लीज थोड़ा सा और समझ लो। आइए क्या है भाई नेक्स्ट? अच्छा क्वेश्चन आ गया, अभी क्वेश्चन पे नहीं चलते हैं, अभी हम अपना डिस्कशन रखते हैं। आओ डिस्कशन।
बहुत ही बेसिक सी चीज़ है, आपने अपने बुक्स में भी देखा होगा, है ना, हर जगह आपको देखने को मिलेगा, बहुत बेसिक सी चीज़ है, कुछ ऐसे क्या बोलते हैं उसको, रॉकेट साइंस नहीं बता रहा मैं आपको, है ना। यहाँ पर क्या है, एक है कटोरा, ऐसा सीधा कटोरा, एक है उल्टा कटोरा, एक है सीधा कटोरा, एक है उल्टा कटोरा और एक है सीधी लाइन, ठीक। एक है सीधा कटोरा, एक है उल्टा कटोरा और एक है सीधी लाइन। आओ, ठीक। मान लीजिए ये एक बॉल रखी हुई है, यहाँ पर क्या रखी है, एक बॉल रखी है, यहाँ पर क्या रखी है, एक बॉल रखी है, और यहाँ पर भी क्या रखी है, एक बॉल रखी है, ठीक। मुझे बताओ कि अगर इस बॉल को मैं हल्का सा डिस्प्लेस करूं, हल्का सा डिस्प्लेस करूं, चाहे इस डायरेक्शन में करूं चाहे इस डायरेक्शन में करूं, क्या होगा बताओ मुझे। सर आप इस बॉल को जैसे ही हल्का सा डिस्प्लेस करेंगे अपनी पोजीशन से, तो इस पर लगेगा पीछे की तरफ एक फोर्स एफ, है ना, यहाँ भी इसकी तरफ पीछे की तरफ एक फोर्स लगेगा एफ। ये फोर्स क्या कराएगा, रिस्टोर कराएगा इसको, अपनी पोजीशन क्या कराएगा, रिस्टोर कराएगा। हाँ सर, ये जो फोर्स है ये इसकी पोजीशन को रिस्टोर कराएगा, मतलब जिस डायरेक्शन में जिस डायरेक्शन में आप डिस्प्लेसमेंट कर रहे हो उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है क्या? हाँ बिल्कुल सही। तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर F is equal to minus K X का रिलेशन है, मतलब जिस डायरेक्शन में आपने डिस्प्लेसमेंट किया उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या लगा, फोर्स लगा, ठीक है। मतलब आप जिसको इसको जब जब हल्का सा डिस्प्लेस करोगे, डिस्टर्ब करोगे, इसको अपनी पोजीशन से हिलाने की कोशिश करोगे, ये वापस घूम के कहाँ जाएगी, अपनी पोजीशन में आ जाएगी। मतलब ये कैसा equilibrium हुआ, क्या ये एक स्टेबल equilibrium हुआ? हाँ सर, ये एक स्टेबल equilibrium हुआ, है ना। मुझे थोड़े टाइम के लिए कोई डिस्ट्रैक्ट करने की कोशिश करता है, लेकिन भाई मेरा वापस पढ़ाई में मन लग जाता है, मतलब मैं एक स्टेबल equilibrium में हूँ। आई बात समझ में? ओके। इधर देखो, इधर क्या हो रहा है, इधर सर मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं इसको हल्का सा डिस्प्लेस कर दूं एक्स, है ना, तो ये तो होता जाएगा डिस्प्लेस, ये तो नीचे आ जाएगी बॉल, चाहे मैं इस डायरेक्शन में करूं चाहे मैं इस डायरेक्शन में करूं, बॉल रुकेगी नहीं, बॉल नीचे की तरफ क्या होने लग जाएगी, ढलकने लग जाएगी, है ना। आई मेरी बात समझ में? हाँ सर। तो इसका मतलब ये है, ये कैसे equilibrium पे हुआ, ये कैसे equilibrium पे हुआ, अनस्टेबल पे। भाई ये तो रुक ही नहीं रहा ना, मैंने उसको थोड़ा सा क्या धक्का दिया तो ये तो रुक ही नहीं रहा भाई, ये तो रुक ही नहीं रहा, ये तो डिस्टर्ब ही होता जा रहा है। मतलब जिस डायरेक्शन में आपने डिस्टर्ब किया उसी डायरेक्शन में क्या लग गया, डिस्टर्बिंग फोर्स लग गया, उसी डायरेक्शन में डिस्टर्बिंग फोर्स लग गया। मतलब यहाँ F क्या है कि x के बराबर है, जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट उसी डायरेक्शन में फोर्स भी। अच्छा, तीसरी चीज यहां पर आपको क्या देखने को मिल रहा है कि अगर मैं इसको हल्का सा डिस्प्लेस करता हूं x, तो ये नई पोजीशन में आ जाएगा, नई पोजीशन में आके रुक जाएगा। अच्छा, मैंने इसको फिर हल्का सा डिस्प्लेस किया x डैश, ये नई पोजीशन में आएगा, फिर यहाँ आके रुक जाएगा। मतलब ये इतना ढीठ है, ये बोल रहा है कि भैया मुझे कहीं भी फोर्स लगा के ले जाओ, आप मुझ पे आप कहीं भी फोर्स लगाओ और कहीं भी फोर्स लगा के ले जाओ, मैं तो भाई जहां पर रुकूंगा वहीं बैठ जाऊंगा, वहीं अपनी दुनिया बसा लूंगा, मैं कहीं नहीं जाने वाला आगे, है ना, मैं एक नंबर का ढीठ हूं। तो आपको पता चल गया कि ये किस equilibrium में है भाई, ये न्यूट्रल equilibrium में है, इसको कोई लेना देना ही नहीं है भाई, समझ रहे हो कि नहीं।
अरे यार ये वो बच्चा है जिसको आप थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट करते हो बट वो डिस्ट्रैक्ट होता है थोड़ा सा और वापस क्या करने लग जाता है, पढ़ने लग जाता है, मतलब वो स्टेबिलिटी धारण किया हुआ है। ये वो बच्चा है भाई जिसने पढ़ाई में अभी मन लगाया ही था, आपने उसको बोला चलना यार वो पिंकी की कोचिंग छूट गई है, अरे इसने बोला छोड़ो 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 सारे काम छोड़ो चलो पिंकी से मिलने चलते हैं, है ना। और ये तुरंत क्या कर गया, अपनी equilibrium पोजीशन से हिल गया, डिस्टर्ब हो गया और ये वापस अपनी equilibrium, equilibrium पोजीशन में जा ही नहीं पा रहा, तो ये अनस्टेबल equilibrium में हो गया, है ना। और यहां पर ये तो इतना प्यारा बंदा है, इसको आप कहीं भी ले जाओ, अगर इसको पढ़ना है तो ये पढ़ेगा, चाहे स्ट्रीट लाइट के नीचे बैठा दो, चाहे फाइव स्टार होटल में बैठा दो, चाहे किसी कैफे में बैठा दो, चाहे किसी साइबर कैफे में बैठा दो, चाहे बेड पे बैठा दो, चाहे टेबल पे बैठा दो, आप कहीं भी बैठा दो, ये लड़का क्या करेगा, पढ़ेगा। इसके पास न्यूट्रल equilibrium है। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, हाँ सर समझ गए, आई बात समझ में? हाँ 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 एकदम। अच्छा, अगर हम एनर्जी के टर्म्स में बात करें तो आप यहां साफ साफ बोल सकते हो कि इस कंडीशन में इस बॉल के पास मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी है, ठीक है ना। इस कंडीशन में इस बॉल के पास मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी है, इस कंडीशन में बॉल के पास मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी है, है ना। और इसके पास, इस कंडीशन में बॉल के पास कैसी है पोटेंशियल एनर्जी, कांस्टेंट है। पोटेंशियल एनर्जी कैसी है भाई, कांस्टेंट है। <coughs> समझे या नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, पक्का, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इस चीज से हमें क्या समझना है, स्टेबल equilibrium आप कैसे पहचानोगे कि जब आप फोर्स लगाओगे, जब आप डिस्प्लेस करोगे तो उस पर फोर्स लगना चाहिए नेगेटिव डायरेक्शन में। जिस डायरेक्शन में आपने डिस्प्लेस किया फोर्स लगना चाहिए नेगेटिव डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में आपने डिस्प्लेस किया उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लगना चाहिए। अगर ऐसा हो रहा है तो equilibrium कैसा है, स्टेबल है। और अगर जिस डायरेक्शन में आप डिस्प्लेस कर रहे हो उसी डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है तो वो कैसा equilibrium हो जाएगा, अनस्टेबल equilibrium हो जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं? हाँ सर, पक्का। चलो, अगर आपको ये चीज समझ में आ गई ना तो बस एक चीज और बची हुई है, आप इससे कनेक्ट करके वो आराम से समझ सकते हो। क्लियर? आगे बढ़ गए, आगे बढ़ जाएं। तो ये आपको सब समझ में आ गया ना मेरे हिसाब से, तो ये सब क्लियर है। तो मैं आगे बढ़ता हूं और चीजें आपको बताने की कोशिश करता हूं। आइए, अब जैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन से पहले एक चीज आपको दिखाऊं, एक चीज, एक और छोटी सी चीज आपसे जरा मैं डिस्कस करता हूं, है ना। मुझे ऐसा लगता है कि वो ज्यादा जरूरी है, क्वेश्चन तो हम कर ही लेंगे। आइए, गिन गिन के दिल तोड़ दी तुड़ तुड़ के तारे नी, रेहानी हुणे एतबार सोहणिए, रेहानी हुणे एतबार, आ दानी चल दे प्यार सोहणिए, दानी चल दे प्यार। चलो <coughs> u वर्सेस x का ग्राफ, f वर्सेस x का ग्राफ, r हो x हो कोई टेंशन मत लेना, है ना, एक ही बात है। चलो इधर देखना, ठीक ठीक है। और इधर क्या हो रहा है, इधर थोड़ा सा ना गेम चेंज हो गया।
थोड़ा सा और इसको बना देता हूं, हाँ अब सही है, ठीक, अब सही है, है ना। तो यहां पर आपको दो ग्राफ देखने को मिल रहे हैं, एक u वर्सेस x ग्राफ है, एक f वर्सेस x ग्राफ है। मुझे बता दो कहां कहां equilibrium है, मुझे बता दो कहां कहां equilibrium है। लो भाई फटाफट आपने बोला सर एक तो यहां होगा, एक तो सर यहां पर equilibrium होगा और सर एक यहां पर equilibrium होगा। मैंने कहा क्यों भाई? क्योंकि सर स्लोप जीरो है, सर स्लोप जीरो है। यहां पर आप देखो d u by d r zero है, यहां पर आप देखो sir d u by d x, sorry d u by d x क्या है, जीरो है, है ना। यहां पर भी आप देखो sir d u by d x क्या है, जीरो है। और यहां भी आप देखो sir d u by d x क्या है, जीरो है। यहां भी d u by d x क्या है, जीरो है। तीनों ही पॉइंट पर d u by d x zero है, मतलब आपने बोल दिया भाई तीनों ही जगह equilibrium होगा, तीनों ही जगह equilibrium होगा, पॉइंट ए पे, पॉइंट बी पे और पॉइंट सी पे। ठीक, कौन सा equilibrium होगा ये बता सकते हो? हाँ सर, यहां पर जो पोटेंशियल एनर्जी है ये मैक्सिमम पोटेंशियल एनर्जी है, तो यहां पर कैसा equilibrium होगा, अनस्टेबल। यहां पे कैसा equilibrium होगा, unstable equilibrium. Okay very good, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इधर के बारे में क्या ख्याल है आपका? तो आप बोलोगे भाई यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी है वो मिनिमम है, ये देखो यहाँ पर जो पोटेंशियल एनर्जी है वो मिनिमम है, तो यहाँ पर कैसा equilibrium होगा, यहाँ पर स्टेबल equilibrium होगा, ठीक है ना। और यहाँ पर तो भाई आप बल्ले बल्ले है, यहाँ तो आप सीधा सीधा बोल दोगे कि यू कांस्टेंट है, इसका मतलब यहाँ पर न्यूट्रल equilibrium होगा, ठीक है, ठीक है, ओके वेरी गुड। अच्छा, <clears throat> इससे एक चीज आपको और पता चली है क्या कि यहां पर F जीरो है, एफ सी जीरो है। हाँ सर, यहां भी आप बोल सकते हो एफ सी क्या है, जीरो है, और यहां भी आप बोल सकते हो कि एफ सी जीरो है। क्लियर? क्यों ऐसा क्यों बोल सकते हो? क्योंकि हमको पता है F C is nothing but D U negative of D U by D X और डी आर और minus D U by D R, है ना। लोड लेने की जरूरत नहीं है कि सर आपने एक्स लिख दिया वाई लिख दिया, इससे कोई मतलब नहीं है। चलो बहुत ही शानदार, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब वहां एफ वर्सेस एक्स ग्राफ है, वहां मुझे बता सकते हो कि कहां कहां equilibrium है? अब फंसे ना, अब आई बात। आप ये समझ लेते हो लेकिन ये नहीं समझते। आपने u वर्सेस x समझ लिया, u वर्सेस r समझ लिया, लेकिन अब भैया f वर्सेस x की भी तो बात कर लो, f वर्सेस r की भी तो बात कर लो। बताओ यहां कहां कहां equilibrium है। अब यहां बच्चे क्या देखेंगे, आओ देखेंगे ना ताओ, एग्जाम में बोल देंगे यहां सर एक तो equilibrium यहां होगा, एक equilibrium यहां होगा, एक equilibrium यहां होगा और एक equilibrium यहां होगा सर, चार जगह equilibrium होगा और वो हो जाएंगे गलत। क्या हो जाएंगे? गलत हो जाएंगे। क्यों सर? स्लोप तो जीरो है। अरे भैया स्लोप किस कर्व का होना चाहिए? स्लोप होना चाहिए यू एक्स कर्व का, वो आपको फोर्स देता है, कंजर्वेटिव फोर्स। समझ गए? यहां तो खुद एक कंजर्वेटिव फोर्स वर्सेस एक्स का ग्राफ है। अब कैसे बताओगे equilibrium?
मैंने इस ग्राफ को देखा, मैंने सोचा क्या हो सकता है, क्या हो सकता है, क्या हो सकता है। आपने बोला ओ, ओ देखो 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 तो सर, इस पॉइंट पर जहां equilibrium है, अब अनस्टेबल है तो अनस्टेबल है, छोड़ो उसको, जहां पर equilibrium है वहां पर फोर्स की वैल्यू जीरो है, जहां जहां equilibrium है वहां फोर्स की वैल्यू जीरो है, जहां जहां equilibrium है वहां फोर्स की वैल्यू जीरो है। तो इस वाले केस में जहां जहां फोर्स की वैल्यू जीरो होगी वहां वहां equilibrium होगा। अरे बहुत ही शानदार, मतलब यहां equilibrium है, यहां पर equilibrium है, ठीक, यहां जीरो है ना फोर्स, यहां भी जीरो है फोर्स, यहां भी equilibrium है, ठीक, यहां भी देखो फोर्स जीरो है, यहां भी क्या है, equilibrium है, और यहां भी फोर्स देखो क्या है, जीरो है, तो यहां भी क्या है, equilibrium है। समझे कि नहीं समझे? अरे समझे कि नहीं समझे? मैंने ये चीज पकड़ ली, ये देखो equilibrium में फोर्स क्या है, जीरो है, तो यहां भी देखो आप फोर्स क्या है, जीरो है, यहां भी फोर्स क्या है, जीरो है, यहां भी फोर्स क्या है, जीरो है, और यहां भी फोर्स क्या है भाई, जीरो है, इसलिए सब equilibrium की कंडीशंस बन रही है। पक्का? स्लोप मत डाल देना, यहां कोई मतलब नहीं है स्लोप वोप डालने का, ठीक है ना। स्लोप डालने का मतलब तब है जब आप u वर्सेस एक्स कर्व को देखो, यहाँ f वर्सेस एक्स कर्व है, यहाँ जहां फोर्स जीरो होगा वहीं पर आपकी क्या होगी, equilibrium होगी। अच्छा सर, ये तो आपने बता दिया, लेकिन आप कौन सी स्टेबल होगी कौन सी अनस्टेबल होगी इसके बारे में तो बात कर लो। हाँ, good question, good question, good question. कौन सी स्टेबल होगी, कौन सी अनस्टेबल होगी, कौन सी न्यूट्रल होगी, इसके बारे में तो बात करो सर। ठीक है, करते हैं, आओ। यही चीज़ तो मैं आपको बोल रहा था कि हमको डिस्कस करने की ज़रूरत है। आओ ज़रा बड़ा डायग्राम बनाते हैं और फिर डिस्कस करते हैं। हो एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा जैसे खिलता गुलाब जैसे शायर का ख्वाब जैसे। हाँ भाई, क्या ऐसा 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 ऐसा, ठीक है ना। आइए ध्यान से देखना जो बता रहा हूं, बहुत ध्यान से देखना, बहुत प्यार से देखना, सब एक बार में समझ में आ जाएगा। समझना मेरी बात। इधर आओ पहले, यहां पर आपको equilibrium था, यहाँ equilibrium था कि नहीं था? हाँ सर, यहाँ equilibrium है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर फोर्स की वैल्यू क्या है, जीरो है। अच्छा देखना ध्यान से, अगर मैं यहाँ से एक्स डिस्टेंस आगे बढ़ता हूँ, है ना, जो कि अभी कैसा है, पॉजिटिव है, एक्स डिस्टेंस आगे बढ़ता हूँ जो कि पॉजिटिव है, ठीक है। तो यहाँ पर फोर्स कैसा लग रहा है बेटा, देखो यहाँ पर फोर्स कैसा लग रहा है, ये देखो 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 देखो, ये देखो फोर्स कैसा है, फोर्स पॉजिटिव है, ये देखो फोर्स पॉजिटिव है, हाँ। तो यहाँ पर जो फोर्स लग रहा है वो क्या है, पॉजिटिव है। तो एक्स पॉजिटिव, फोर्स पॉजिटिव, ठीक है सर, पीछे आओ जरा, इधर से मैं एक्स डिस्प्लेसमेंट पीछे करता हूं, एक्स डिस्प्लेसमेंट पीछे मतलब नेगेटिव, एक्स डिस्प्लेसमेंट पीछे मतलब नेगेटिव। अच्छा यहां पर फोर्स कितना लग रहा है, आओ देखते हैं। तो आप देखोगे कि यहां तो फोर्स नेगेटिव है, यहां फोर्स क्या है, नेगेटिव है। तो आप बोलोगे फोर्स तो यहां नेगेटिव हो गया। तो भैया जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट, यानी कि अगर डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव है तो फोर्स भी पॉजिटिव है, डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव है तो फोर्स भी नेगेटिव है। ऐसा कौन से equilibrium में होता है? जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट करोगे उसी डायरेक्शन में फोर्स लग जाता है, ऐसा कौन से equilibrium में होता है? अनस्टेबल equilibrium में। जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट उसी डायरेक्शन में फोर्स लगातार लगता जाता है, तो ये कभी भी equilibrium पे वापस रिस्टोर नहीं हो पाता। ये कब होता है? अनस्टेबल equilibrium में। तो आपको ऐसा नहीं लगता कि ये वाला जो ग्राफ आप देख रहे हैं, जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है उसी डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, ये पॉजिटिव तो ये भी पॉजिटिव, ये नेगेटिव तो ये भी नेगेटिव। तो मेरे हिसाब से यहां पर जो equilibrium आपने बताया है ना सर, ये ये जो आपने equilibrium बताया है, ये equilibrium कैसा है? ये equilibrium अनस्टेबल equilibrium है। कैसा equilibrium है? अनस्टेबल equilibrium है। ओ अच्छा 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 अच्छा, यहां बताओ फिर, यहां भी आपने बोला था कि equilibrium है क्योंकि यहां फोर्स जीरो है, मैंने कहा बोला था। आओ फिर से वही खेल खेलेंगे। मैंने बोला कि एक्स डिस्प्लेसमेंट किया मैंने पॉजिटिव डायरेक्शन में, फोर्स बताओ कैसा आया, फोर्स बताओ कैसा आया, इस पॉइंट पे फोर्स बताओ कैसा आया। तो आप देख सकते हो फोर्स आ रहा है नेगेटिव। फोर्स कैसा आ गया? फोर्स आ गया कैसा? नेगेटिव। हाँ, डिस्प्लेसमेंट आप पॉजिटिव डायरेक्शन में कर रहे हो लेकिन फोर्स कैसा लग रहा है? नेगेटिव लग रहा है। और यहां पर देखो मैंने डिस्प्लेसमेंट नेगेटिव किया, एक्स नेगेटिव, डिस्प्लेसमेंट मैंने नेगेटिव किया, अब बताओ फोर्स कहां है? फोर्स, ये देखो फोर्स कैसा आ रहा है? पॉजिटिव। फोर्स कैसा आ रहा है? पॉजिटिव। जब x नेगेटिव है तो फोर्स पॉजिटिव है, जब x पॉजिटिव है तो फोर्स नेगेटिव है। ऐसा कब हो रहा था बताओ मुझे, बताओ मुझे। जब x पॉजिटिव है तो फोर्स नेगेटिव है और जब x नेगेटिव है तो फोर्स पॉजिटिव है। हो रहा है कि नहीं हो रहा? बिल्कुल हो रहा है। कुल मिलाकर जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है। यहां भी तो वही हो रहा है, जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, जिस डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट है उसके अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है। तो हम यहां पर क्लियर हो गए कि ये वाला जो equilibrium है, ये वाला जो equilibrium है, बेशक यहाँ फोर्स जीरो है इसलिए मैं बोल रहा हूं कि यहाँ equilibrium है, बट ये कैसा equilibrium है? ये स्टेबल equilibrium है। कैसा equilibrium है ये? Stable equilibrium. <coughs> समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए, पक्का? हाँ सर पक्का। यहां पर आप देखो फोर्स को कोई लेना देना ही नहीं है, यहां पर फोर्स को कोई लेना देना ही नहीं है। आपने इसको आगे खिसका दिया। अच्छा मैंने वहां पे फोर्स बता दिया था क्या? वहां मैंने फोर्स बनाया है क्या? इसको आप फोर्स को हटा लो भैया, आपने कोई डिस्प्लेस कर डिस्प्लेसमेंट कर दिया हल्का सा, उसको कोई जरूरत ही नहीं पड़ी फोर्स की, फटाक से वो खिसक के आगे आ गया। हल्का सा आपने डिस्प्लेसमेंट किया, कोई फोर्स ही नहीं लग रहा उसके ऊपर, वो बैठ जा रहा वहीं जाके।
अरे भाई वो फोर्स ये बता रहा था कि हल्का सा बहुत अरे बहुत माइन्यूट सा मैंने इसको पुश किया, ये नई पोजीशन में चला गया। इस पर कोई रिस्टोरिंग फोर्स वोर्स नहीं लग रहा ना, इस पर कोई डिस्टर्बिंग फोर्स लग रहा है जिसको आगे ले जा रहा हूं। आप इसको जहां ले जाकर छोड़ दो वहीं ले जाकर बैठ जा रहा है। ओके, यहां भी वही हो रहा है। देखो यहां पे क्या हो रहा है, आपने कोई भी फोर्स नहीं लगाया, इसको नई पोजीशन में जाकर छोड़ दिया, नई पोजीशन में आ गई आपकी बॉल या आपका ऑब्जेक्ट जो भी था। आप यहां छोड़ोगे यहां बैठ जाएगी, यहां छोड़ोगे यहां बैठ जाएगी, यहां छोड़ोगे यहां बैठ जाएगी। तो यहां पर क्या है, यहां पे कौन सा equilibrium है, यहां पर न्यूट्रल equilibrium है, यहां पर न्यूट्रल equilibrium है। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गए। पक्का सर? पक्का पक्का? हाँ सर पक्का। क्लियर है? तो अब आप देख सकते हैं कि आपको अगर u वर्सेस x कर देगा तो आप कैसे बताओगे equilibrium, और f वर्सेस x कर देगा तो आप कैसे बताओगे equilibrium. ये डिस्कशन का पॉइंट था, आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए आप क्वेश्चन की तरफ बढ़े। हाँ सर, क्या क्वेश्चन है भाई? क्वेश्चन तो आप सॉल्व कर लोगे, बाएं हाथ का खेल है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है आपसे, देखिए, find the position of equilibrium and type of equilibrium. ये देखो, position of equilibrium and type of equilibrium. अच्छा, अब ये equilibrium आ कहां रहा है पहले हम ये देखें, फिर हम देखेंगे कि कौन सा equilibrium है। ठीक, तो मैं क्या करता हूं, इसको एक बार डिफरेंशिएट करता हूं, क्योंकि मुझे ये तो पता है कि मैक्सिमा हो, मिनिमा हो, न्यूट्रल हो, कुछ भी हो, du by D x तो जीरो ही होना है, है ना। चाहे मैक्सिमा हो, है ना, मैक्सिमा मतलब चाहे स्टेबल हो चाहे अनस्टेबल हो, चाहे स्टेबल हो चाहे अनस्टेबल हो, चाहे स्टेबल हो चाहे अनस्टेबल हो, चाहे न्यूट्रल हो, चाहे स्टेबल हो चाहे अनस्टेबल हो चाहे न्यूट्रल हो, तीनों ही केस में आपको क्या मिलेगा, du by D x zero मिलेगा। ये हमें क्या बताता है, एफ सी जीरो होना चाहिए, नेट फोर्स जीरो होना चाहिए। ठीक, तो मैं क्या करता हूं, बिना किसी देरी के du by D x निकालता हूं, बिना किसी देरी के du by D x निकालता हूं। आओ कितना होगा वो, एक्स क्यूब बाय थ्री है तो ये हो जाएगा three x square by three, ठीक, माइनस फोर, ये कट गया, कितना आ गया, एक्स स्क्वायर माइनस फोर आ गया, ठीक है ना। इसको आप क्या कर दो भाई, इक्वेट टू जीरो कर दो। मैंने इसको इक्वेट टू जीरो कर दिया, तो x square is equals to four आ गया, यानी कि x की वैल्यू क्या आ गई, प्लस माइनस टू। x की वैल्यू क्या आ गई, प्लस माइनस टू। तो x की एक वैल्यू प्लस है, एक, एक वैल्यू माइनस है, समझ रहे हो। इस पे आपको क्या मिलने वाला है, स्लोप जीरो मिलने वाला है। इसमें आपको du by D x क्या मिलने वाला है, जीरो मिलने वाला है। ओके ओके ओके, अब हम देखें कि किस टाइप का equilibrium मिलेगा आपको टू पर और माइनस टू पर। ये आपको देखना है कि टू पर और माइनस टू पर किस टाइप का equilibrium मिलेगा। equilibrium तो मिलेगा, किस टाइप का मिलेगा ये आपको चेक करना है, किससे, डबल डिफरेंशिएशन से। आओ तो d square u by d x square जब आपने किया तो d u by d x कितना आया था, एक्स स्क्वायर माइनस फोर, ये कितना हो जाएगा टू एक्स, कितना हो जाएगा टू एक्स, है ना। अच्छा, मैं d u d square u by d x square निकाल रहा हूं, एक्स की वैल्यू पॉजिटिव टू रखकर हो जाएगा two into two is equals to positive of four. तो आप यहां पर देखिए, आपको double differentiation d square u by d x square क्या मिल रहा है, ग्रेटर देन जीरो मिल रहा है। देखो प्लस फोर मतलब पॉजिटिव मिल रहा है कि नहीं, ग्रेटर देन जीरो का मतलब होता है पॉजिटिव मिल रहा है। तो अगर आपको डबल डिफरेंशिएशन पॉजिटिव मिल गया, इसका मतलब क्या है कि ये मिनिमा की कंडीशन है। यहां पर क्या है, मिनिमम पोटेंशियल एनर्जी है, यानी कि यहां पर स्टेबल equilibrium है। ओ हो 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 हो, इससे आपको समझ में आया क्या कि ये मिनिमा की कंडीशन है, ये मिनिमा की कंडीशन है, मतलब यहां पर पोटेंशियल एनर्जी मिनिमम है, मतलब कैसा equilibrium है, स्टेबल equilibrium है। तो x is equals to two पर आपको कैसा equilibrium मिल रहा है, स्टेबल equilibrium मिल रहा है। क्या ये बात आपको समझ में आई कि नहीं आई? हाँ सर। अब आगे क्या करेंगे, अब माइनस टू पुट करके देख लो, लो तो d square u by d x square, इसमें हम x की वैल्यू माइनस टू पुट करके देख रहे हैं, ठीक है। तो ट्वाइस ऑफ x था, x की वैल्यू माइनस टू पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस फोर आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि d square y by d x square की value x is equals to two पे क्या आ रही है, लेस देन जीरो आ रही है, यानी कि नेगेटिव आ रही है। ओहो हो हो, डबल डिफरेंशिएशन की वैल्यू जब नेगेटिव आने लग जाए मतलब आप मैक्सिमा पे खड़े हो। कहां खड़े हो आप, मैक्सिमा पे खड़े हो। ओहो हो हो, मैक्सिमा पे खड़े हो मतलब पोटेंशियल एनर्जी क्या है, मैक्सिमम है। और पोटेंशियल एनर्जी जब मैक्सिमम होती है तो आप अनस्टेबल equilibrium पे होते हो। किस पे होते हो, अनस्टेबल equilibrium पे होते हो। समझ में आई? तो लो भाई, वो पूछ रहा है find the position of equilibrium and type of equilibrium. तो पोजीशन ऑफ equilibrium है प्लस टू माइनस टू, ठीक है ना। प्लस टू पे आपको मिल रहा है स्टेबल equilibrium, माइनस टू पे आपको मिल रहा है माइनस माइनस, माइनस टू पे आपको मिल रहा है अनस्टेबल equilibrium. अच्छा एक चीज और, यहाँ पर माइनस था, ये माइनस लगा लीजिएगा, F C equals to minus d u by d x, है ना। लेकिन इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा आंसर में, क्यों नहीं पड़ेगा, क्योंकि आप minus d u by d x कर रहे हो, यहाँ पे आगे माइनस लगा दोगे, है ना, इसके आगे आप एक माइनस लगा दोगे, इक्वेट टू जीरो करोगे, खत्म हो जाएगा, वो टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है ना। चलिए <clears throat> आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A particle moves in a potential region given by ये, ये, ये its state of equilibrium. वो सिर्फ state of equilibrium will be, will be at, वो पूछ रहा है कि भाई स्टेट ऑफ equilibrium कहाँ होगा। आगे वाला पार्ट आप सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो मैं निकालता हूं d u by d x पहले, मुझे पता है भाई d u by d x तो निकालना ही पड़ेगा। ये हुआ एटीन टू ज़ा सिक्सटीन एक्स माइनस फोर, ठीक। अब मुझे क्या करना है भाई, d u by d x को जीरो से इक्वेट करना है ताकि मुझे पता तो चले कि equilibrium कहाँ आ रहा है, एक्स की किस वैल्यू पर मुझे equilibrium मिलेगा। तो सिक्सटीन एक्स माइनस फोर, अच्छा है, सुनो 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 सुनो, F C is equals to Okay, F C is equals to, okay, minus sixteen x minus four is equals to zero, minus उधर चला जाएगा तो sixteen x is equals to four, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ गई वन बाय फोर, यानी कि एक्स को जब ज़ीरो पॉइंट टू फाइव आप लोगे तो आपको <clears throat> क्या मिलेगा, equilibrium मिलेगा। आपको क्या मिलेगा, equilibrium मिलेगा, ठीक है ना। अब ये equilibrium कौन सा होगा, स्टेबल होगा, अनस्टेबल होगा, ये आपको बताना है। बताओ मुझे x is equal to zero point two five पर कैसा equilibrium आ रहा है, स्टेबल आ रहा है, अनस्टेबल आ रहा है। कैसे करना है आपको पता है, कैसे करना है आपको पता है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन cbse का, ए, अपने AIPMT का क्वेश्चन है भाई, मुझे याद आ रहा है, ईयर नहीं याद आ रहा, लेकिन हाँ AIPMT का क्वेश्चन है। The potential energy of a particle in a force field is U is equals to A by R square. U is equals to A by R square, यानी कि मैं ए आर की पावर माइनस टू लिख सकता हूँ इसको, हाँ सर, माइनस बी आर की पावर माइनस वन लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकते हैं। A and B are positive constant, R is the distance of the particle from the center of the field. For stable equilibrium, the distance of the particle is, stable equilibrium बोल दिया भाई, for stable equilibrium, the distance of the particle is, आइए <clears throat> हम जानते हैं कि F C is equals to minus D U by D R होता है, हाँ सर बिल्कुल होता है। तो चलो भाई D U by D R निकालता हूँ। D U by D R क्या होगा बताओ मुझे, minus two times of A R की पावर माइनस थ्री, माइनस माइनस हो जाएगा प्लस बी आर की पावर माइनस टू, ठीक है ना। मुझे क्या निकालना है, equilibrium की पोजीशन निकालनी है भैया, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इसको इक्वेट टू जीरो करना पड़ेगा, इक्वेट टू जीरो करना पड़ेगा। अच्छा इसके आगे एक माइनस साइन लगेगा क्योंकि आगे माइनस लगा हुआ देखो, समझ रहे हो कि नहीं, माइनस साइन लगाओगे तो ये माइनस हो जाएगा, है ना, लेकिन इक्वेट टू जीरो करोगे तो माइनस वैसे भी यहाँ पर चले जाना है, एक ही बात है। तो हम बोलेंगे minus of twice of A R की power minus three plus B R की power minus two is equals to zero. This implies, इसको आप लिख सकते हो क्या, माइनस टू ए की टू ए अपॉन आर की power three is equals to minus B R B upon R की पावर टू। ये नीचे ले आया मैं, आर की पावर टू मैंने कर दिया। अच्छा माइनस से माइनस चला गया। अब बच्चे क्या करते हैं, आर स्क्वायर से इसको काट के सीधे इसका रूट खत्म कर देते हैं। ऐसा मत करो, ऐसा मत करो। आप ऐसे करके क्या कर रहे हो, आर की एक वैल्यू खत्म कर दे रहे हो, एक रूट खत्म कर दे रहे हो, ठीक है ना। अगर आप ऐसे काट दोगे तो फिर आप गलत कर रहे हो, मैथमेटिकली गलत कर रहे हो। आप ये बोल रहे हो कि आर जीरो नहीं हो सकता, आर जीरो हो सकता है, है ना। चलिए तो आपको इसको कैसे सॉल्व करना है आइए देखिए। तो टू ए इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए R square is equal to B R cube, ठीक है ना। इसका मतलब ये हुआ B R cube minus twice of A R square is equal to zero हुआ कि नहीं हुआ। B R cube minus twice of A R square is equal to zero. अब आप इससे क्या कॉमन ले लो, आर स्क्वायर कॉमन ले लो, अंदर क्या बचेगा, B R minus twice of A is equal to zero बचेगा कि नहीं बचेगा? हाँ सर बचेगा। ओके, अब आप बोल सकते हो <clears throat> क्या बोल सकते हो कि या तो ये चीज जीरो होगी या तो ये चीज जीरो होगी, है ना। मतलब या तो आर की वैल्यू जीरो होने वाली है R square is equal to zero put करोगे तो आर की वैल्यू या तो जीरो होने वाली है या फिर B R minus two A is equal to zero होने वाला है, यानी कि आर की value twice of A by B होने वाली है, है ना। या तो आर की वैल्यू जीरो होगी या आर की value two A by B होगी, मतलब आर की इन दोनों वैल्यूज पर आपको equilibrium मिलने वाला है। आर की इन दोनों वैल्यूज पर आपको क्या मिलेगा, equilibrium मिलेगा, ठीक है ना। अब वो बोल रहा है कि भैया हमको स्टेबल equilibrium चाहिए। वैसे तो अगर आप चार ऑप्शन देखोगे उसमें आपको जीरो कहीं नहीं दिख रहा है, तो आंसर आपका टू ए बाय बी सीधे हो जाएगा, लेकिन वो बोल रहा है कि स्टेबल equilibrium होना चाहिए। अगर आप देखो ध्यान से आर की वैल्यू <clears throat> अगर आप जीरो लेते हो, ध्यान से देखो आर की वैल्यू अगर आप जीरो लेते हो और यहां आर की जगह जीरो पुट करते हो, यहां आर की वैल्यू जीरो पुट करते हो, तो ए बाय जीरो क्या हो जाएगा, इन्फानाइट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, इन्फानाइट हो जाएगा। इसका मतलब यह है कि पोटेंशियल एनर्जी क्या हो जाएगी, मैक्सिमम हो जाएगी। इन्फानाइट हो गई मतलब मैक्सिमम हो गई, और अगर पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो गई तो इसका मतलब यह है कि कैसा equilibrium हो गया, अनस्टेबल equilibrium हो गया। इसलिए आर की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, इसलिए इस आर की वैल्यू को जीरो को हम नहीं लेंगे। है मेरी बात समझ में? equilibrium है उस पर लेकिन स्टेबल नहीं है। स्टेबल equilibrium मिलेगा आपको टू ए बाय बी पर। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर, ओके ओके ओके, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन वैसे ही है। The potential energy between two atoms in a molecule is given by, देखो U is equals to A x की power minus twelve minus B x की पावर माइनस सिक्स आ गया है ना। फिर हम वही करेंगे, हम d u by d x निकालेंगे, है ना। हमको पता है कि एफ सी की value minus of d u by d x के बराबर होती है, लेकिन माइनस लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इक्वेट टू जीरो करेंगे तो माइनस वैसे भी हट जाना है, ठीक है ना। ओके, तो ये चीज आपको पता है, तो मैं सीधे सीधे d u by d x निकालता हूं। ये कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेल्व ए एक्स की पावर माइनस थर्टीन, ठीक है ना। ये हो जाएगा minus minus plus six B, है ना, सिक्स बी एक्स की power minus seven, equate to क्या कर दो, जीरो कर दो। <coughs> ओके, हम इसे बोल सकते हैं सिक्स बी एक्स की power seven is equals to, ये चला जाएगा ट्वेल्व ए एक्स की पावर थर्टीन, ठीक है ना। आप काट मत देना, अभी मैंने आपको बताया काट मत देना, क्यों? क्योंकि आप देखिए एक ऑप्शन में आपको जीरो दिख रहा है, हो सकता है एक एक्स की वैल्यू जीरो पे आपको मिल जाए कुछ, है ना। काट मत देना क्योंकि मैथमेटिकली सही नहीं, आप रूट खराब कर देते हो, गायब कर देते हो रूट उसके, ठीक है। आपने क्या किया, इसको मल्टीप्लाई किया तो हो गया सिक्स बी एक्स की power thirteen minus twelve A x की power seven is equal to zero. क्या कॉमन निकलेगा, एक्स की पावर सेवन कॉमन निकल जाएगा, और क्या कॉमन निकल जाएगा, सिक्स कॉमन निकल जाएगा, ठीक है ना। तो अंदर यहाँ बचा बी एक्स की power six minus two A x की पावर सेवन तो निकल गया, इज इक्वल्स टू जीरो। तो सिक्स एक्स की पावर सेवन जीरो हो सकता है या ये जीरो हो सकता है। तो इसका मतलब ये है कि एक्स की वैल्यू या तो जीरो आएगी या फिर कितनी आएगी, देखो भाई इसको सॉल्व करते हैं हम, बी एक्स की power six minus two A is equals to zero. <laughs> चलिए तो ये आ गया कितना भैया, हाँ चलो ये आ गया कितना, बी एक्स की power six is equal to twice of A x की power six is equal to two A by B, यानी कि एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, टू ए बाई बी की पावर वन बाई सिक्स आ गई कि नहीं आ गई? हाँ सर आ गई, वैल्यू आ गई, बिल्कुल आ गई, है ना। तो x की वैल्यू या तो जीरो हो सकती है या x की वैल्यू हो सकती है टू ए बाई बी की पावर वन बाई सिक्स, है ना। अब आप देखिए ये दोनों ऑप्शन है क्या, two I two A by B की power one by six and zero, देखो दोनों ऑप्शन है, दोनों ऑप्शन है। आपको क्वेश्चन के पास जाना पड़ेगा आपकी, भैया कौन सा ऑप्शन हम चूज करें। वो बोल रहा है atom is in stable equilibrium, atom किसमें होना चाहिए, स्टेबल equilibrium में होना चाहिए। तो अगर मैं x की वैल्यू जीरो लेता हूं और यहां डालता हूं, x की वैल्यू अगर मैं जीरो लेता हूं यहां डालता हूं तो फिर क्या हो जाएगा, अगर मैं x की वैल्यू जीरो डालता हूं तो मुझे x की वैल्यू क्या मिलेगी, इनफाइनाइट मिल जाएगी। क्या मिल जाएगी, इनफाइनाइट मिल जाएगी। और अगर ये इनफाइनाइट मिल गई तो इसका मतलब ये है कि इसकी वैल्यू मैक्सिमम है, पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू क्या है, मैक्सिमम है। और अगर पोटेंशियल एनर्जी की वैल्यू मैक्सिमम हो गई है तो ये equilibrium कैसा हो जाएगा, अनस्टेबल equilibrium हो जाएगा। कैसा हो जाएगा, अनस्टेबल equilibrium हो जाएगा। कब, जब मैं x की वैल्यू जीरो पुट कर दूंगा तब। तो इसका मतलब यह है कि हम ये नहीं ले सकते क्योंकि हमें क्या चाहिए, स्टेबल equilibrium चाहिए। तो x की वैल्यू जो करेक्ट है वो है टू ए बाई बी की पावर वन बाय सिक्स। आ हा हा हा, क्या बात है, एक नंबर। समझ में आया कि नहीं आया? हाँ सर समझ में आ गया, ठीक है। तो ये थे भैया आपके equilibrium के कुछ कंसेप्ट जो मैंने आपको बता दिए कि equilibrium क्या होता है, कितने टाइप का होता है, कैसे पहचाना जाएगा कि कौन से टाइप से आप डील कर रहे हो, मैथमेटिकली, ग्राफिकली, मैक्सिमा, मिनिमा क्या होता है, कैसे आप डबल डिफरेंशिएशन देखते हो, वो पॉजिटिव है तो उसका क्या मतलब है, नेगेटिव है तो उसका क्या मतलब है, सब कुछ मैंने आपको इस लेक्चर में बताने की कोशिश की है। This is the conditions of stable, unstable and neutral equilibrium. ये हमने ग्राफ से भी समझ लिया कि अगर यूएक्स ग्राफ होगा तो फिर क्या होगा, एफएक्स ग्राफ होगा तो फिर क्या होगा, ठीक है ना। तो चलिए भाई इसी के साथ खत्म होता है आपका equilibrium and its type का लेक्चर। आपको पता है Magnet Brains का खुद का एक <clears throat> खुद की एक वेबसाइट है। अगर आप जाएंगे गूगल पे टाइप करेंगे magnet brains डॉट कॉम तो ये वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। यहाँ पर जाकर आप उतना ही खुश होंगे जितना कि ये प्यारा बच्चा है। जितना भी कंटेंट आपको यूट्यूब पे प्रोवाइड किया जाता है सब फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर भी अवेलेबल कराया गया है, ज़्यादा ऑर्गेनाइज तरीके से। अगर आप NEET के स्टूडेंट हैं तो आप NEET पे क्लिक करेंगे, जैसे ही आप NEET पे क्लिक करेंगे तो जितना भी कंटेंट आपको पढ़ाया गया है सब आपकी आंखों के सामने आ जाएगा। मान लीजिए आपको फिजिक्स देखना है तो आप वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे, जैसे ही आप वॉच नाउ पे क्लिक करेंगे तो मेरा पढ़ा हुआ कंटेंट एक के बाद एक के बाद एक आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आप किसी भी लेक्चर पर क्लिक करेंगे तो मैं आपको पढ़ाता हुआ यहाँ पे मिल जाऊंगा। हमारी आइडियोलॉजी है कि हम कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं और फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में हम चाहते हैं थोड़ा सा प्यार, थोड़ा सपोर्ट आपसे। वो आप हमें कैसे दे सकते हैं? हमारे वीडियोस को लाइक करके, channel Magnet Brains IIT JEE NEET को सब्सक्राइब करके और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर करके। चलिए इसी मैसेज के साथ करते हैं लेक्चर को खत्म। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.